You are watching Bitbns News.
Hello and नमस्कार। अभी मार्केट पूरी तरह से वॉलेटाइल है, इसलिए यूजर्स के लिए ये जानना महत्वपूर्ण है कि Crypto की दुनिया में क्या हो रहा है, Crypto से जुड़ी क्या खबर है। तो ये सुनिश्चित करें कि आप रोजाना Crypto समाचार देखें और अपने आप को updated रखें। आज की हेडलाइन, Iran millions की Cryptocurrency का उपयोग करके पहला गुड्स का इंपोर्ट करता है। Ethereum वेल ने 312 बिलियन Shiba Inu खरीदा, अब उसके पास 516 बिलियन शीब है। Floki Inu new protocol FlokiFi Locker Georgia based Swapzone पर लिस्टेड है। PlayStation Survey NFT में वीडियो गेम फर्मों की रुचि दिखाता है। South African Web three firm ने रेयर जार प्रूफ सिक्कों को NFTs में फ्रैक्शनलाइज किया। Ethereum future trading volume Merge से पहले तीन मंथ के ऑल टाइम हाई पर पहुंची। 2022 में बिटकॉइन नेटवर्क की बिजली की मांग में 20% की गिरावट आई है क्योंकि रिन्यूएबल एनर्जीज में तेजी आई है। एथेरियम लेयर 2 आर्बिट्रम ने नोवा चेन लॉन्च किया, रेडिट के साथ linked. Everdome Gem Digital Limited से 10 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट कमिटमेंट हासिल करता है। ह्यूमन ने राउटिंग प्रोटोकॉल के साथ V2 upgrade की घोषणा की। चेन एनालिसिस का कहना है कि इस साल क्रॉस चेन ब्रिज हैक्स में 2 बिलियन डॉलर की चोरी हुई है और और भी ज्यादा एक्सपेक्टेड है। Crypto exchange ZipMex bitcoin Ethereum withdrawal को फिर से खोलता है। इस हफ्ते Iran ने Cryptocurrency में भुगतान किए गए कुल 10 मिलियन डॉलर के सामान के इंपोर्ट के लिए अपना पहला आधिकारिक आदेश दर्ज किया। दरअसल Iran के Ministry of Industry, Mines and Trade के एक अधिकारी ने 9 अगस्त को ईरानी समाचार आउटलेट तस्नीम एजेंसी द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार जानकारी का खुलासा किया। मेजर ETH वेल ने ब्लू वेल 0113 को टैग किया, जो 312.28 बिलियन शीब है, जिसका मूल्य 3.72 मिलियन डॉलर है, क्योंकि शीब ब्रेकआउट के लिए तैयार है। Blockchain data tracking website Whale Status ने हाल ही में बताया कि 395th सबसे बड़ी ETH whale blue whale 0113 को टैग किया गया है, जिसने एक महत्वपूर्ण लेन देन में कुल 312.28 बिलियन शीप जमा किया है, जिसकी कीमत 3.72 मिलियन डॉलर्स है। रेडियो शैक के बाद स्वैप जोन ने फ्लोकीफाई लॉकर प्रोटोकॉल के इंटीग्रेशन की घोषणा की। स्वैप जोन एक Cryptocurrency एक्सचेंज एग्रीगेटर अपने प्लेटफॉर्म पर लिस्टेड टोकन की एलपी सिक्योरिटी स्टेटस दिखाने के लिए फ्लोकी इनु द्वारा संचालित नए लॉन्च किए गए फ्लोकीफाई लॉकर प्रोटोकॉल को इंटीग्रेट करता है। प्लेस्टेशन द्वारा ईवो 2022 में किए गए एक सर्वेक्षण में पार्टिसिपेंट से पूछा गया कि वह नॉन फंजेबल टोकन्स के बारे में क्या सोचते हैं। हालांकि प्लेस्टेशन सर्वेक्षण का प्राइमरी पर्पस अनसर्टेन है। यह डिजिटल कलेक्टिबल और NFT में कंज्यूमर की रुचि का इवैल्यूएशन कर सकता है। NFT को वीडियो गेम इंडस्ट्री द्वारा बिल्कुल नहीं अपनाया गया है। इलेक्ट्रॉनिक आर्ट्स और वैल्व जैसी लीडिंग गेमिंग दिग्गजों ने उन्हें पूरी तरह से बंद कर दिया है। दूसरी ओर गेमिंग कंपनियां स्क्वायर एनिक्स और यूबीसॉफ्ट ने NFT में कूदने का बोल्ड डिसीजन लिया है। दक्षिण Africa web three tech company Moment ने 130 साल पहले के रेयर सोने, चांदी और ब्रॉन्ज कॉइन के एक सेट को नॉन फंजेबल टोकन में डिवाइड किया है। 19वीं सदी के दक्षिण अफ्रीका में एक स्वतंत्र राज्य ज़ुइड अफ्रीकन रिपब्लिक के प्रूफ कॉइन्स का यह पूरा डिनोमिनेशन सेट 1892 में ढाला गया था और वर्तमान में इसकी कीमत 1.2 मिलियन डॉलर है। सिक्के पहली बार दक्षिण अफ्रीका रैंड का हिस्सा है और देश की पहली करेंसी पॉपुलर क्रूग रैंड सोने के सिक्के के पीछे प्रेरणा के रूप में कार्य करता है, जिसकी 1967 में माइनिंग शुरू हुई। सीईओ एरन पोस्टमस ने कहा, Crypto बाजारों में कई झटके देखे जाने के बावजूद और एनालिस्ट ने एक नई Crypto विंटर की घोषणा की, निवेशकों के बीच विश्वास वापस लौट रहा है। फ्यूचर्स ट्रेडिंग स्टेबल हो गई है। एथेरियम 90 दिन की मात्रा एक ऑल टाइम हाई पर पहुंच गई है। ब्लूमबर्ग इंटेलिजेंस के senior commodities expert Mike McGlone ने 9 अगस्त को बिटकॉइन और ईटीएच की मैचुरेशन पोजीशन पर अपना रुख व्यक्त करने के लिए ट्विटर का सहारा लिया। यह दर्शाता है कि ईटीएच का 90 डे फ्यूचर ट्रेडिंग अपने ऑल टाइम हाई पर पहुंच गया है। चीन की Cryptocurrency माइनिंग क्रैकडाउन के जवाब में बिटकॉइन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस में बदल गया है। संभावित रूप से नेटवर्क की बिजली की मांग में 20 परसेंट से अधिक की गिरावट के पीछे प्रमुख कारकों में से एक है। 9 अगस्त को Cambridge Bitcoin electricity consumption index द्वारा कैलकुलेशन किए गए अनुमानों के अनुसार मई 2021 में ऑल टाइम हाई पर पहुंचने और प्रतिदिन 15.80 गीगावाट बिजली का उपयोग करने के बाद बिटकॉइन नेटवर्क की ग्लोबल हैश रेट आज घटकर 10.49 गीगावाट हो गई है। Ethereum layer two scaling solution Arbitrum ने सभी एंड यूजर के लिए अपनी नई transaction cost optimize chain Nova launch की है और रेडिट के साथ भागीदारी की है ताकि एथेरियम में अपने कम्युनिटी स्कोर सिस्टम में ट्रांसफर किया जा सके।